आज हम लोग बात करेंगे Earthing Transformer के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि Earthing Transformer होता क्या है, Earthing Transformer का पर्पस क्या होता है power system में, किन कंडीशंस में, किन कॉन्फ़िगरेशन में Earthing Transformer को यूज़ किया जाता है, ये सब आज हम लोग देखेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। देखिए, Earthing Transformer बेसिकली एक ऑक्सिलरी Transformer होता है जिसे इलेक्ट्रिकल Earthing system का एक पार्ट माना जाता है। तो दोस्तों सबसे पहला सवाल तो ये आता है कि Earthing Transformer का पर्पस क्या होता है, हम power system में Earthing Transformer को यूज क्यों करते हैं। तो देखिए, इलेक्ट्रिकल का जो power system होता है उस power system में जब हम लोग अर्थिंग प्रोवाइड करते हैं तो अर्थिंग प्रोवाइड करने के लिए हमें neutral की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि जो power system होते हैं power system में neutral को ही अर्थ किया जाता है। अब ऐसे में सवाल ये है कि अगर आपके सिस्टम में neutral अवेलेबल नहीं है तो उस केस में आप power system में इफेक्टिव अर्थिंग प्रोवाइड करेंगे कैसे। अब इसमें आप बोलेंगे कि neutral तो अवेलेबल होता ही है, ऐसी कौन सी कंडीशन होती है जहां neutral ही अवेलेबल नहीं होगा। तो मान लीजिए आपका जो सिस्टम है, आपका जो पूरा power system है, ये डेल्टा कनेक्टेड है। अब डेल्टा कॉन्फ़िगरेशन में हमारे पास neutral अवेलेबल नहीं रहता, क्योंकि neutral सिर्फ स्टार कॉन्फ़िगरेशन में ही अवेलेबल रहता है। अब आपका अगर सिस्टम डेल्टा कनेक्टेड है तो वहां पर आपके पास neutral अवेलेबल नहीं रहेगा, और अगर आप डेल्टा कॉन्फ़िगरेशन के सिस्टम की बात करें तो फिर आपके लिए power system को अर्थिंग प्रोवाइड करना मुश्किल जाएगा, क्योंकि आपके सिस्टम में neutral की अवेलेबिलिटी नहीं है। तो ऐसे में दोस्तों हमें एक एक्स्ट्रा अरेंजमेंट की रिक्वायरमेंट होती है जहां से हम neutral को ले सकें और उसी neutral को ग्राउंड करके हम पूरे सिस्टम में अर्थिंग प्रोवाइड करवाते हैं। तो इसीलिए इसी पर्पस के लिए Earthing Transformer का यूज़ किया जाता है। हम अलग से एक Transformer इंस्टॉल करेंगे जो स्टार कॉन्फ़िगरेशन का होगा। स्टार का जो कॉमन पॉइंट होता है उसको हम लोग एज अ neutral यूज़ करेंगे और उसी neutral को अर्थ के साथ कनेक्ट करके हम पूरे power system को अर्थिंग प्रोवाइड कराएंगे।